हेलो गाइस वेलकम बेक टू माय चैनल और आज के इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं की गाड़ी चलाते समय जब भी हम गेर लगाने जाते हैं और हमारा दियान गेर की तरफ चला जाता है तो जो स्टेरिंग वो स्टेबल नहीं रह पाता वो इस तरफ जुग जाएगा तो उसमें दिक्कत जाती है और इस्पेशली अगेरा जहां पर रहते हैं वहाँ पर तो काफी ज्यादा दिक्कत जाती तो इस समस्या के बारे में हम इस वीडियो में पर्टिकुलर बात करेंगे पहले मैं आपको कुछ ठीरिटिकल चीज बता दूं और उसके बाद मैं आप आपको डेशली करके बताऊंगा कि किस तरीके से आप इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं तो सबसे पहले आप देख सकते हैं कि गाड़ी चलाने का जो पोस्च्छ रेकुछ इस तरीके का होता है और यहां पर आपका एक हाथ गेर पर होता और एक हाथ इस टेरिंग पर होता सबस्क्राइब करें न ईलगे निदृ राट जए पोड़ा अभाव में tenho में सकता हुआ है उसका ना आप हलका सा स्टेरिंग जो है लेफ्ट में घुमा देते हो तो उससे बचने के लिए आपको करना क्या है या नए ड्राइवल एक गलती करते हैं उससे हमें से आपको बचना है वो गलती यह है कि जब भी आप गेर चेंज करें तब आपका ध्यान जो है मतलब नजरे जो है सीधी सा जाना चाहिए हां आपको केवल पता लगना चाहिए कि हां गेर होतो छीने की तरफ रहे है तो एक नौरमल सी चीज़े सुनने में बड़ी अजीब लगती है vemos होती है तब समझ में आता है बहुत कम लोग इस चीज़ पर गवर कर पाते हैं तो थोड़ा सा मैं आपको चला के बताता हूं पहले गलत तरीके से चला के बताऊंगा ताकि आपको पता चल सके कि कहां पर समस्या आती है उसके बाद मैं आपको सही तरीके से चला के बताऊंगा कि किस तरीके से आप अपना जो ध्यान भटकने से बच सकते हैं आप को गयर्चेंज करते को आप इस वाले प्रॉपर वीडियो में ये समझने की कुश partout करते क्योंकि मैं जो आप गलत तरीके से चलाते हों में शाया जो में 900 ओइंब अप छोड़ा और गाड़ी आगे बढ़ गई हमने आ गया मैंने सेकंड गेर लगा दिया है मैंने थर्ड गेर लगा दिया कि स्पीड 40 के आराउंड पहुच गई है और आगे में एक राइट टर्न लेने वाला हूं तो अब यहां पर जैसे ही में टर्न लूंगा और मैंने उसके लिए गेर कम किया तो आप मुझे मैं यहां पर घबरा जाता हूं मैं नीचे देखने टर्न था लेकिन मैंने इस्टेरिंग लेफ्ट की तरफ घुमा दिया अब मुझे राइट टर्न लेने में दिक्कत होई हडबड़ा हट मैं सामने वाला जब लेफ्ट को गाड़ी मोरता है तो पहले आपने राइट ले लिए और यह समझ के पीछे वाला आपके राइट से गुषने की कुशिश करता है और इस चक्कर में फिर कई बार गाड़ी ठुकने का डर रहता है तो कुछ इस तरीके से प्रोब्लम होती है कि जैसे आपने नीचे देखा और स्टेरिंग आपका उसी तरफ मुड़ जाता है जैसी नीचे देखा फिर स्टेरिंग फिर इस लेने से पहले ही अपना प्रोपर एक गेर सिलेक्ट कर लेना है इसके पीछे जो सीधी जगा थी वहाँ पर मुझे पता था कि आगे में टर्न लेने वाला हूं तो मैंने पहले ही सेकंड गेर लगा दिया गाड़ी में और फिर जब टर्न लेने की बारी आई तब मैंने दोनों हातों को स्टेरिंग पर रखा और फुल कंसेंट्रेशन के साथ पूरी अवेकनिंग के साथ मैंने टर्न को लिया तो यह चीज आप कर सकते हैं और दूसरी चीज यह कि जब भी आप गेर चेंज करें फॉर एक्जांपल अभी मैं सेकंड गेर में हूं और अब मैंने गाड़ उसे गेर चेंज कर रहा है मुझे प्रॉपरली पता चल रहा है कि मैंने थर्ड गेर लगाया है अगर मुझे देखना ही है तो कई गाड़ियों में इस्पीड इंडिकेटर आता है और उस गेर इंडिकेटर को देखके आप देख सकते हैं कौन से लगाए अब मुझे यहां तरन लेना है तरन से पहले ही मैंने सेकंड गेर का लिए इंडिकेटर दिया और यहां पर मैंने दोनों हातों को स्टेरिंग पर लख यह मैंने टर्न लिया तो इस तरीके से आप इस प्रॉब्लम से बच सकते हैं और काफी helpful रहता है एक बार जब आपको आदत हो गई इस चीज की तो फिर कभी भविश में आपको इस तरीके की दिक्कत आएगी नहीं तो simply आपको प्रैक्टिस यही करना है पहली चीज तो आपको टर्न वगेरा लेने से पहले आपको गेर अपना जो भी आप चाहते हैं वो लगा के रखना है और दूसरी चीज आपको गेर चेंज करते समय नीचे की तरफ नहीं देखना है केवल आपने हाथों गेर पर रखना है और वहां पर अंदाजा लगाना है कि मेरा गेर कौन सा इस वक्त लग रहा है या में लगाने वाला हूं तो यह बिल्गुल सही तरह तरीका है गेर चेंज करने का और अगर आप इस तरीके से गेर चेंज करेंगे तो यह जो प्रॉब्लम है स्टेरिंग तेड़ा हो जाना गेर चेंज करते वक्त इस से आप बच सकते हैं तो फिलहाल के लिए आज के इस वीडियो में इतना ही था अगर आपको वीडियो पसंदे तो वीडियो को एक लाइक कर देना और बहुत जल्द मिलेंगे इस सीरीज की अगली वीडियो में तब तक के लिए आप मेरी ड्राइविंग की जो प्लेलिस्ट है उसे जरूर चेक आउट करें उसमें मैंने पूरी लगबख सारे सवालों को और हर तरीके को कवर करने की कोशिश करिए और लगबख हर प्रॉब्लम को मैं सॉल्व कर रहा हूं अगर आपको ड्राइविंग से रिलेटेट को प्रॉब्लम आती तो आप किसी भी वीडियो में कमेंट डाउन कर रहें और मैं उस पर वीडियो बनाने की जरूर कोशिश करूंगा वाकि मिलेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार धन्यवाद जैहिन